क्या आपके Bow Legs जो हैं वो एक्सरसाइज से ठीक हो सकते हैं? Can your bow legs be corrected with exercises? क्या आपके Bow Legs जो हैं वो एक्सरसाइज से ठीक हो सकते हैं? तो फ्रेंड्स, आज हम ये इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। Bow Legs का मतलब होता है कि आपको ये आपका जो नी है वो अंदर की तरफ बेंड हो गया है, मतलब इस तरीके की कोई शेप हो गई है और आपके दोनों नी के बीच में आपको गैप होने लगा है, आपके दोनों नी के बीच में गैप होता है, उसको इसलिए इसका नाम दिया गया है Bow Legs. अब Bow Legs जो है जनरली बच्चे में अगर होता है, बहुत जिनकी सॉफ्ट बोन्स होती हैं उनमें ब्रेसेस काम करते हैं, विटामिन डी की थेरेपी काम करती है, स्ट्रेचिंग काम कर जाती है कुछ एक्सटेंट तक, बहुत माइन्यूट एक्सटेंट तक। बट अगर आपकी एज जो है, बोन एज आपकी कंप्लीट हो चुकी है, मतलब आपकी हाइट बढ़ना बंद हो चुकी है आफ्टर 16 टू 18 ईयर्स की अगर आपकी एज है, तो आपके Bow Legs क्या ब्रेसेस से या एक्सरसाइजेस से करेक्ट हो सकते हैं? ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है because bone की एज पूरी तरीके से हो चुकी है ख़त्म, अब वो स्ट्रेच नहीं होने वाली। बोन कोई इलास्टिक मटेरियल नहीं होता है अडल्ट पेशेंट्स में जो स्ट्रेच हो जाएगा। अगर आपको सिग्निफिकेंट वारस है, मतलब 5-7 डिग्रीज से ज़्यादा है, जो आपकी नी लाइफ को अफेक्ट कर रहा है या कॉस्मेटिकली आपको ख़राब कर रहा है या फिर आपके दोनों घुटने में बीच में बहुत गैप आ रहा है, तो इसका एक्सरसाइज से करेक्ट होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो आप इस टाइप के, अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन हो रहा है कि आप ब्रेसेस से इसको ठीक कर लेंगे तो वो एक बेफिजूल का खर्चा हो जाएगा आपका। इसके लिए या तो हमें एक्सटर्नल फिक्सेटर मेथड का यूज़ करना पड़ता है या इंटरनल प्लेट्स का यूज़ करना पड़ता है, तो ही हम इसको करेक्ट कर पाते हैं। इसका सेकंड फ़ायदा जो होता है वो ये होता है कि कॉस्मेटिक अपीयरेंस भी ठीक करता है, बट मेन फ़ायदा जो है आपकी जॉइंट लाइफ को प्रोलॉन्ग करना होता है, क्योंकि जो ग्रेविटी से एक्सेस आती है उसको हम रीबैलेंस कर देते हैं। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई तकलीफ़ है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर WhatsApp कर सकते हैं और ऑनलाइन कंसल्ट भी बुक कर सकते हैं। Thank you so much.